जय श्री कृष्णा दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं NAVEEN SINGH। दोस्तों, जो प्रकृति से मुझे ज्ञान प्राप्त हुआ है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, भले ही चैनल के माध्यम से हो। दोस्तों, मैं आज आपको एक की महिमा बताऊंगा। यदि आप अकेले जीवन में संघर्ष कर रहे हो, चाहे आप सरकार में हो, चाहे आप समुदाय में हो, चाहे आप धर्म में हो, चाहे आप किसी भी क्षेत्र में हो, अगर आप संघर्ष कर रहे हो अकेले, कोई आपका साथ नहीं दे रहा है, तो आपको हार नहीं माननी चाहिए। सबसे पहली बात यह है। दोस्तों, मैं कुछ उदाहरण दूंगा आपको। जैसे सर्वप्रथम आप गणेश जी को ही ले लो। बाल अवस्था में उन्होंने छोटी उम्र में अकेले ने ही ब्रह्मा, विष्णु, महेश आदि देवता, इंद्र आदि देवताओं को सबको पराजित कर दिया था। दूसरा हनुमान जी का, जो श्रीलंका से माता सीता का पता लगाया, लंका का दहन करके आ गए और राक्षसों में भय व्याप्त कर दिया। संजीवनी पर्वत अकेले लेकर आ गए। और झांसी की रानी मारते मारते कितने अंग्रेजों को मारकर शहीद हुई। ऐसे ही दोस्तों सिकंदर है, वो भी अकेला ही जग जीतने के लिए निकला था, उसने जीता भी। और बात करें हम विवेकानंद जी ने अकेले अमेरिका में जब भाषण दिया, प्रथम लाइन बोली, भाइयों और बहनों। तो इस लाइन को सुनकर, इस पंक्ति को सुनकर सारे जो भी फॉरेनर थे, विदेशी लोग थे, वो सब मंत्रमुग्ध हो गए। तो दोस्तों, अगर आप अकेले संघर्ष कर रहे हो तो हिम्मत नहीं हारनी है, लगे रहना है, लक्ष्य पर नज़र होनी चाहिए। देखो, बाधाएं और परेशानियां हमेशा जो हुनर होता है जिसके पास, सहन शक्ति जिसके पास, धैर्य जिसके पास होता है, उसके सामने भगवान देता है। भगवान दोस्तों दो लोगों की ही मदद करता है, जो अपना काम खुद करना जानते हैं, जिनको कला आती है, जो हार नहीं मानते। भगवान उनकी मदद बिल्कुल भी नहीं करता जो किस्मत के भरोसे बैठ जाते हैं। तो आप अगर अकेले संघर्ष कर रहे हो तो मेहनत मेहनत में लगे रहो, ज़रूर परिणाम मीठा होगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि कई बार संघर्ष करते करते काफ़ी समय हो जाता है, रिजल्ट नहीं मिलता, लेकिन आप ये देखना कि आप जब इतना संघर्ष करने के बाद पीछे मुड़ के देखोगे तो कई लोगों को आप प्रेरणा स्रोत बन जाओगे। तो संघर्ष करते रहना चाहिए, चाहे कोई सा भी भगवान ने हमको क्षेत्र दिया हो, पारिवारिक हो, धार्मिक हो, सांसारिक हो, सामाजिक हो, बस अपने कर्तव्य नियमों का अच्छे तरीके से पालन करते रहो। और जिस दिन लायक बन जाओगे उस दिन उस शिखर पर पहुंच जाओगे जहां से आपको सम्मान और यश मिलना शुरू हो जाएगा। होता क्या है दोस्तों कि जैसे ही हम अकेले संघर्ष करते रहते हैं तो हमारा जो मन है वो डरा रहता है, डराता है कि तू ऐसा क्यों कर रहा है, अकेला चल रहा है, सब छूट जाएंगे, तू पीछे रह जाएगा। तो ऐसी चीज़ों को अपन को छोड़ना होगा और साथ चलना होगा। तो एक की महिमा को जानो, अगर आप जो आपके अंदर हुनर हुनर है तो आप अकेले भी सब कुछ कर सकते हो, बस अपने अंदर से जागने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइबर सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ ही मैं विदा लेता हूँ। जय श्री कृष्ण दोस्तों।